मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कांग्रेस की एक और गारंटी छीन ली। खरगोन में जन आशीर्वाद यात्रा की रैली को संबोधित करते हुए शिवराज ने कहा कि न केवल सावन के महीने में सिलेंडर खरीदने वाली महिलाओं को 450 रुपए में सिलेंडर दिया जाएगा, बल्कि अब 450 रुपए में ही सिलेंडर मिलेगा। और शिवराज ने गैर उज्ज्वला योजना के हितग्राहियों के रजिस्ट्रेशन कराने की भी बात कही।
सावन पे मैंने कहा रसोई गैस साढ़े चार सौ रुपया में दूँगा, वो पैसा डालने वाला हूं। उज्ज्वला की सूची है उसमें तो डालूँगा, लेकिन जो गैर उज्ज्वला वाले हैं उनका रजिस्ट्रेशन करवा रहा हूं। और अब सुनो, केवल सावन के महीने में नहीं, हमेशा साढ़े चार सौ में ही गैस दूँगा गरीब बहनों।
दरअसल कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव से पहले जनता को जो पाँच गारंटीज दी हैं, उनमें पाँच सौ रुपए में गैस सिलेंडर देने का वादा भी शामिल है। कांग्रेस ने यह वादा सभी वर्ग की महिलाओं से किया है, न कि केवल गरीब या उज्ज्वला योजना का लाभ लेने वाली महिलाओं को। इसलिए शिवराज सिंह चौहान की इस घोषणा के बाद कमलनाथ ने tweet किया। सीएम शिवराज सिंह आचार संहिता लगने तक जनता को घोषणाओं की भूल भुलैया में भटकाने की कोशिश कर रहे हैं। फिर ये कहना शुरू कर देंगे कि अगली सरकार में देखेंगे, लेकिन अगली बार ना उनकी सरकार बनेगी ना घोषणाएँ पूरी होंगी। ये भी लिखा कमलनाथ ने कि पहले सावन में 450 रुपए में सिलेंडर देने का वादा किया, अब भादों का महीना लग चुका है और कह रहे हैं कि हमेशा 450 रुपए में ही सिलेंडर मिलेगा, लेकिन ये नहीं बता रहे कि कब से मिलेगा। गैर उज्ज्वला योजना के हितग्राहियों के लिए शिवराज कह रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं, सिलेंडर का कनेक्शन तो पहले से है, उसके लिए अलग से रजिस्ट्रेशन कराना आँखों में धूल झोंकने के अलावा कुछ नहीं है। साथ ही कमलनाथ ने यह भी लिखा कि कांग्रेस की सरकार आएगी और सीधे पाँच सौ रुपए में गैस सिलेंडर देगी। बहरहाल मध्य प्रदेश में गारंटीज की सियासत जोरों पर है। कांग्रेस की पाँच में से तीन गारंटीज को तो शिवराज ने छीन लिया है। किसान कर्ज माफी और ओल्ड पेंशन स्कीम की गारंटी को बीजेपी पूरा नहीं करेगी। जिन गारंटीज को छीना है उनमें महिलाओं के खाते में साढ़े बारह सौ रुपए जो तीन हजार तक बढ़ाए जाएँगे, मुफ्त बिजली और अब गैस सिलेंडर शामिल है।